में बॉलीवुड की खबरों पर ब्रेक देते हैं क्योंकि अहमदाबाद के साणंद में बने International Centre for Entrepreneurship and Technology में पीएम मोदी बोल रहे हैं। आपको सीधे वहां लेकर चलते हैं।
उप मुख्यमंत्री श्री नितिन पटेल जी, iCreate से जुड़े हुए तमाम इंटेलेक्चुअल्स, इनोवेटर्स, रिसर्च स्कॉलर्स, अधिकारीगण और यहां उपस्थित भाइयों और बहनों और मेरे नौजवान दोस्तों, मुझे खुशी है कि आज इजराइल के प्रधानमंत्री की उपस्थिति में देश के नौजवान इनोवेटर्स को समर्पित इस संस्थान का लोकार्पण हो रहा है। मैं श्री नेतन्याहू का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने गुजरात आने का निमंत्रण स्वीकार किया और परिवार के साथ आए। इस कार्यक्रम से यहां आने से पहले हम साबरमती आश्रम गए थे, जहां पूज्य बापू को श्रद्धांजलि देने का अवसर मिला, पतंग चगाने का भी अवसर मिला। जब मैं पिछले साल इजराइल गया था तभी ये मन बना लिया था, इस संस्था का इजराइल के साथ और मजबूत संबंध होना चाहिए। और तब से ही मैं मेरे मित्र श्री नेतन्याहू के भारत आने का इंतजार कर रहा था। मुझे खुशी है कि वो ना सिर्फ गुजरात आए, बल्कि आज हम उनकी उपस्थिति में इस संस्था के कैंपस का लोकार्पण कर रहे हैं। मैं श्री नेतन्याहू और उनके साथ आए डेलीगेशन के अन्य सदस्यों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं और उनका आभार व्यक्त करता हूं। शलोम एंड तोदा रब्बा।
आज जब हम iCreate का लोकार्पण कर रहे हैं तो मैं स्वर्गीय प्रोफेसर एन वी वसानी को याद करना चाहूंगा। मुझे बराबर याद है कि जब यह iCreate की कल्पना की गई तो उसको मूर्त रूप देने की जिम्मेदारी प्रारंभ में प्रोफेसर वसानी के पास आई, लेकिन दुर्भाग्य से लंबे अरसे तक वो अनकॉन्शियस रहे, हमें छोड़ के चले गए। आज वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन प्रारंभिक काल में उनका जो प्रयास था और बाद में कारवां जुड़ता गया कि आज हम सब iCreate को इस भव्य रूप में देख पा रहे हैं। किसान एक छोटा सा पौधा बोता है तो आने वाली कई पीढ़ियां उस विशाल वृक्ष के फल पाती रहती है। और किसान की आत्मा जहां कहीं भी होती है, यह देखकर निश्चित रूप से आनंदित होती है। आज iCreate के लोकार्पण पर हम सबको उसी खुशी का अनुभव हो रहा है कि जो एक बीज बोया था आज वटवृक्ष रूप में उभर करके आया है। किसी इंस्टीट्यूशन का महत्व उसके जन्म के समय नहीं आंका जा सकता। हम सब जानते हैं कि आज भारत ही नहीं पूरे विश्व में फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में गुजरात का नाम है, गुजरातियों का नाम है, पर बहुत कम लोगों को इसका बैकग्राउंड मालूम होगा। आज से लगभग पचास साठ साल पहले अहमदाबाद के कुछ विजनरी उद्योगपतियों के प्रयास से एक फार्मेसी कॉलेज प्रारंभ हुई थी, उसकी शुरुआत हुई थी और वह देश का पहला फार्मेसी कॉलेज था। और उस फार्मेसी कॉलेज ने अहमदाबाद और पूरे गुजरात में फार्मेसी के क्षेत्र में एक मजबूत इकोसिस्टम खड़ा कर दिया। हम सब यही अपेक्षा iCreate और यहां से निकलने वाले मेरे नौजवानों से, विद्यार्थियों से आज देश अपेक्षा रखता है कि वो इनोवेशन के क्षेत्र में भारत का नाम पूरे विश्व में रोशन करेंगे। मुझे याद है जब कुछ वर्ष पहले iCreate को लॉन्च किया था तो उस समय भी मैंने कहा था कि इजराइल को iCreate से जोड़ना चाहता हूं। मेरा मकसद यही था कि इजराइल के अनुभव का फायदा, उसके स्टार्टअप एनवायरनमेंट का लाभ इस संस्था को, देश के नौजवानों को मिले। इजराइल की टेक्नोलॉजी एवं क्रिएटिविटी पूरे विश्व को प्रभावित करती है, खास करके ऐसे क्षेत्र जो भारत की आवश्यकताओं से जुड़े हैं, उनमें इजराइल के साथ का फायदा भारत के इनोवेटर्स भी उठा सकते हैं। Water conservation, agriculture production, agriculture products का लंबे समय तक रख रखाव, फूड प्रोसेसिंग, रेगिस्तान की ओर कम पाने वाले इलाकों में खेती, साइबर सिक्योरिटी, ऐसे कितने ही विषय हैं जिनमें भारत और इजराइल की साझेदारी हो सकती है। साथियों, इजराइल के लोगों ने पूरी दुनिया में साबित किया है कि देश का आकार नहीं, देशवासियों की संकल्प देश को आगे ले जाता है, ऊपर उठाता है। मुझे एक बार इजराइल के पूर्व राष्ट्रपति और महान स्टेट्समैन श्रीमान शिमोन पेरेस से मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था और उनकी एक बात मुझे आज भी याद है। श्रीमान शिमोन पेरेस कहते थे, we will prove that innovation has no limits and no barriers. Innovation enables dialogue between nations and between people. उनकी ये बात आज सौ प्रतिशत सच साबित हुई है। भारत और इजराइल के लोगों को और करीब लाने में इनोवेशन की बहुत बड़ी भूमिका है।
भाइयों और बहनों, श्रीमान शिमोन पेरेस की कही एक और बात को मैं आज दोहराना चाहता हूं। वो कहते थे, the greater the dream, the more spectacular the results. जितने बड़े सपने होंगे उतने ही बड़े नतीजे होंगे। इजराइल की यही सोच नोबेल प्राइज के साथ उसकी केमिस्ट्री को मजबूत करती है। इजराइल के वैज्ञानिकों को अलग अलग क्षेत्रों से मिले नोबेल पुरस्कार इस बात के गवाह है। भाइयों और बहनों, मशहूर वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टाइन का उतना ही मशहूर कथन है, imagination is more important than knowledge. ये इमेजिनेशन, ये सपने, ये कल्पना ही हमें नई बुलंदियों पर ले जाती है। इन सपनों को और इन सपनों को ही कभी भी मरने नहीं देना है। इन सपनों को कभी थमने नहीं देना। बच्चों की क्यूरियोसिटी के पोषण की जिम्मेदारी हम सबकी है। संकोच ये इनोवेशन का दुश्मन है। आप अपने आसपास छोटे बच्चों को ध्यान से देखें। यदि आप उनको कहें कि जल्दी सोना चाहिए तो तुरंत पूछते हैं क्यों सोना चाहिए। यदि आप उनको कहें कि मुझे यह संगीत पसंद है तो वो तुरंत पूछते हैं आपको यह संगीत पसंद क्यों है। एक बार गणित की एक क्लास में अध्यापक ने समझाया कि यदि तीन फल है और तीन छात्रों को दिए जाए तो प्रत्येक को एक फल मिलेगा, और यदि छह फल है और छह छात्रों को दिया जाए तो भी प्रत्येक को एक फल मिलेगा। फिर टीचर ने कहा कि मतलब जितने फल हो उतने ही छात्र हो तो प्रत्येक को एक फल मिलेगा। तभी एक छात्र खड़ा हुआ और उसने टीचर की आंख में आंख मिला करके उनसे पूछा कि यदि फल भी जीरो है और छात्र भी जीरो है, तो भी क्या प्रत्येक छात्र को एक फल मिलेगा? यह सुनकर के पूरी क्लास हंसने लग गई। टीचर भी उस बच्चे को देखने लग गए। लेकिन आपको जानकर के खुशी होगी, वो बच्चा और कोई नहीं था। कहते हैं कि वह छात्र गणित के ज्ञाता, महान ज्ञाता श्रीनिवास रामानुजन था। और उसके इस प्रश्न ने गणित के एक महत्वपूर्ण सवाल को स्पर्श किया था कि क्या जीरो को जीरो से डिवाइड करें तो उत्तर एक हो सकता है क्या? हमारे युवाओं के पास एनर्जी भी है, एंथुजियाज्म भी है, उनको चाहिए तो थोड़ा सा एनकरेजमेंट, थोड़ी सी मेंटरशिप, थोड़ा सा नेटवर्क, थोड़ा सा इंस्टीट्यूशनल सपोर्ट, जब यह थोड़ा थोड़ा युवाओं के इनोवेशन से मिलता है तो बड़े बड़े परिणाम आना निश्चित होता है। आज हम देश में पूरे सिस्टम को इनोवेशन फ्रेंडली बनाने की दिशा में काम कर रहे हैं। हमारा मंत्र है, क्यूरियोसिटी से जन्मे इंटेंट, इंटेंट की ताकत से बने आइडियाज, आइडियाज की ताकत से हो इनोवेशन, और इनोवेशन की ताकत से बने हमारा न्यू इंडिया। साथियों, हर व्यक्ति के मन में, हर नौजवान के मन में कुछ न कुछ नया करने की, इनोवेटिव करने की इच्छा होती है। उसके मन में विचार आते हैं और चले जाते हैं। जो विचार आते हैं वो आपकी संपत्ति है, लेकिन उन विचारों का जाना, खो जाना, किसी धरातल पर नहीं उतरना, मैं समझता हूं वो समाज की, सरकार की, व्यवस्था की कमी है। मैं इसी व्यवस्था को बदल रहा हूं। नौजवानों के विचार यूं ही खत्म ना हो जाएं, इसे देखना हम सभी का दायित्व है। नौजवानों अपने सपने सच कर सकें, अपनी शक्ति का परिचय पूरे विश्व को दे सकें, और इसके लिए मददगार संस्थाएं खड़ी करना ये सरकार की और समाज की जिम्मेदारी है। इसी सोच के साथ इस iCreate का जन्म हुआ है। मुझे खुशी है कि iCreate ने देश के नौजवानों को उनके सपने पूरे करने में, उनके इनोवेटिव आइडियाज को साकार करने में बहुत बड़ी मदद दी है। iCreate के इनोवेटिव प्रोडक्ट्स के बारे में जब मैंने जाना, आज देखा भी, मुझे बहुत प्रसन्नता हो रही है। मुझे बताया गया है कि बायोस्कैन लेबर अड्डा, स्पेक्ट्रम स्मार्ट, आइकॉन जैसे अनेक इनोवेशंस iCreate की मदद से संभव हो पाए हैं। और सफलता की पहली शर्त होती है साहस। जो साहस कर सकता है वो कोई भी निर्णय ले सकता है। आप सहमत हैं ना मेरी बात से? सहमत हैं ना नौजवान? अगर साहस नहीं तो निर्णय नहीं कर पाता इंसान। iCreate के माध्यम से इनोवेशन कर रहे साहसी युवाओं को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। कन्वेंशन और इनोवेशन के बीच हमेशा खींचातानी रहती है। जब भी कोई कुछ नया करना चाहता है तो एक वर्ग उसका मजाक उड़ाता है, विरोध करता है। अधिकतर लोग कालिदास के मेघदूत और शकुंतला के बारे में तो जानते हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को मालूम होगा कि कालिदास ने कन्वेंशन और इनोवेशन के बारे में एक मजेदार बात कही है। मालविकाग्नि मित्रम जो उन्होंने लिखा है, उस मालविकाग्नि मित्रम में कालिदास जी ने कहा है, पुराण मित्येव न साधु सर्व न चापि काव्यम नवमित्यवद्यम संतः परीक्षानंतर भजन्ते मूढ़ः पर प्रत्यय नेह वृद्धि।
अर्थात केवल इसलिए कोई चीज पुरानी है आवश्यक नहीं है कि वह अच्छी होगी। इसी प्रकार कोई चीज नई है तो जरूरी नहीं कि वह बुरी होगी। बुद्धिमान व्यक्ति हर चीज को गुणों के आधार पर तोलता है और मूर्ख दूसरों के कहने के आधार पर अपना मन बनाता है। सदियों पहले कालिदास ये कह के गए हैं और कितने सुंदर तरीके से कालिदास ने कन्वेंशन और इनोवेशन के बीच की खींचतान का समाधान दिया है। साथियों, ये हमारे वैज्ञानिकों की क्षमता है कि जितने रुपए में हॉलीवुड में साइंस फिक्शन की फिल्म बनती है, उससे भी कम राशि में रियल मंगलायन, रियल मंगल ग्रह, मंगल ग्रह पर भी पहुंचा जाता है। ये हमारे वैज्ञानिकों ने सिद्ध किया है। अभी चार दिन पहले ही इसरो ने सैटेलाइट लॉन्चिंग में सेंचुरी बनाई है और ऐसी कामयाबी ऐसे नहीं आती है। इसके पीछे जो डेडिकेशन चाहिए, परिश्रम चाहिए, जो सपनों की ऊंची उड़ान चाहिए, वो ऊर्जा भारतीय नौजवानों में कूट कूट करके भरी हुई है और ये मैं दिन रात अनुभव करता हूं। भाई और बहनों, आपने देखा है iCreate का जो आई है वो स्मॉल लेटर में है। जब iCreate का नाम तय हो रहा था तो आई को छोटा क्यों रखा, इसके पीछे भी एक वजह है। साथियों, क्रिएटिविटी की सबसे बड़ी रुकावट होती है आई का बड़ा होना। क्रिएटिविटी के साथ क्रिएटिविटी क्रिएटिविटी के साथ अगर आई कैपिटल है, बड़ा है, तो उसका मतलब है अहम और अहंकार आड़े आ रहा है।